हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं मैथमेटिक्स, ठीक है, जो बीसीए का फर्स्ट सेमेस्टर का एक कोर्स है, BCS012 इसका कोर्स कोड है, ब्लॉक 1 ऑन यूनिट 3। तो यूनिट 3 का नेम है matrix 2, जिसके अंदर हम elementory row operation पढ़ चुके हैं। रैंक ऑफ अ matrix आज पढ़ने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं rank of a matrix. Rank of a matrix होता है ऐसे, ठीक है, कैसे निकालते हैं हम वो देखते हैं, ठीक है। एक हमें डेटरमिनेंट दिया हुआ है और हमें बोला गया है कि इस डेटरमिनेंट का हमें एक matrix दिया हुआ है, ठीक है, जिसके अंदर हमें बताना है कि ये कौन से ऑर्डर, मतलब कि क्या रैंक है इसकी, ठीक है। तो हम इसको डेटरमिनेंट के थ्रू सॉल्व करेंगे, ठीक है। अगर मेरे को पता है, अगर मैं इसको सॉल्व करूंगी, ठीक है, मैंने क्या किया, इसका डेटरमिनेंट निकाला, तो डेटरमिनेंट निकालते हम कैसे हैं, 1, ठीक है, 1 और फिर उसके बाद ये हाइड कर दिया, ये हाइड कर दिया, ये दो, ये बच गया हमारे पास 8 और -10, ठीक है। फिर उसके बाद माइनस का साइन लगाएंगे और 2 लिखेंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आएगा हमारे पास ये और ये चला गया, यहाँ पर जाएगा 0 -4, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हम प्लस का साइन लगाएंगे, 3 लिखेंगे, इसको हम एक्सपेंड कर रहे हैं फर्स्ट रो के थ्रू, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा 0 और माइनस का 2, ठीक है। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कुछ ये आएगा 8 और ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का 2, ठीक है। और इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ हो जाएगा हमारे पास प्लस का माइनस का, ये हमारे पास -2 है और ये हमारे पास माइनस का 4 है, -4 और 0 कितना हो जाएगा हमारे पास -4, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का 8 हो जाएगा, ठीक है। और इसको करेंगे 3 2 ज़ा 6 और ये माइनस का 6 हो जाएगा, और 6 और 2 अगर हम प्लस करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा 0 आ जाएगा यहाँ से, ठीक है। 6 और 2 8 होता है, माइनस का 8 और प्लस का 8, तो करेंगे सॉल्व, उसको 0 आ जाएगा। तो जब हमारा इसका डेटर्मिनेंट अगर 0 निकल जाता है, matrix का जब डेटर्मिनेंट निकालते हैं तो अगर उसका डेटर्मिनेंट हमारे पास 0 आ जाता है तो हम ये कह सकते हैं कि इसकी जो रैंक है वो 3 नहीं है, 3 नहीं है, क्योंकि इसका जो डेटर्मिनेंट है वो 0 आ गया है, ठीक है। तो जब हम इसका डेटर्मिनेंट अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो अगर 0 आ जाता है तो हमें इसका सब matrix बनाना पड़ता है, ठीक है। सब matrix में हम कोई भी दो पेयर ले सकते हैं, मतलब ये ले सकते हैं, ठीक है, ये ले सकते हैं, ये 2 ले सकते हैं, मतलब ये, ठीक है, नीचे से 2 या कैसे भी 2 ले सकते हैं। तो हमने लिया है इसमें 1 2 0 1, ठीक है। तो ये हमारा सब matrix ऑफ ए हो गया। जब हम इसका डेटरमिनेंट निकालेंगे तो अगर इसका डेटरमिनेंट हमारे पास 0 नहीं आता है, देखो not equals to 0 है, तो अगर ये डेटरमिनेंट जो 0 नहीं आता है तो हम बोल सकते हैं rank of A equals to 2, ठीक है। तो हम कुछ इस तरह से सॉल्व करते हैं। I hope कि आपको रैंक ऑफ अ matrix निकालना आ गया होगा। आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें अगर आपका कोई सजेशन या फिर आपकी कोई क्वेरी हो तो, और चैनल को सब्सक्राइब करें। और नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ने वाले हैं inverse of a matrix using elementary row operation. तब तक के लिए thank you for watching.